हाँ तो गाइस स्वागत है टू the BGMI के विदाउट सबसे खतरनाक वाले GAMEPLAY में। और आज का GAMEPLAY हम अधूरे से शुरू कर रहे हैं, क्योंकि यार इसके पहले हमने कुछ खास उखाड़ा नहीं, बस एक बोट मारा है और दो चार घर लूटा है। और हमारे दो टीममेट अकेले में जाके फ्लेयर चलाए, वो भी मिलिट्री बेस में।
एडब्ल्यू एम तुम्हारी ग्रोजा मेरी।
तो बस भाई साहब इनकी ये वाली डीलिंग सुन के मैं अपने आप को रोक नहीं पाया हूँ, जा रहा हूँ सीधा मिलिट्री बेस। हालांकि वहां तक जाने में हमको काफी सारी बाधाएं आई, लेकिन तुम्हारे भाई ने किसी को भी भाव नहीं दिया। देख लो यहाँ पे तीन चार बंदे, लेकिन तुम्हारे भाई ने पीछे मुड़ के नहीं देखा। इसे बोलते हैं एटीट्यूड। अब गाइस यार हमारे मिलिट्री बेस पहुंचने से पहले हमको पता चलता है इनके पास बंदे भी आ गए। अब देखो यार तुम्हारा भाई फट्टू तो है नहीं, तुम्हारा भाई है एक नंबर का लुटेरा, जान जाए पर लूट न जाए। बाबा हमका गजोरा चाहिए तो चाहिए। अब देखो यहाँ पे एक बंदा दिख जाता है, हम साला गाड़ी ठोकते लेकिन हमारे टीममेट ने मार दिया। अब जो हमें सबसे मेन काम करना है, इसके खिलाफ पहले केस करना है। भाई साहब चोरी करना इलीगल है। और यार इसने तो हमारा पूरा किल ही चुरा लिया। अब देखो सामने एक बंदा हमको मिल जाता है जो कि नॉक होते होते बच गया, वो नहीं मैं, वो तो खैर नॉक हो ही गया। नॉक क्या साले को फिनिश भी कर दिया। अब गाइस यार हम इसको लूटने की सोच रहे थे, तभी हमारा दो नंबर भाई साहब नॉक हो जाता है। अबे वेरीफाई भी कर दिया। रुको हमको पता है ये कहाँ हो गई। यहाँ अबे कहाँ गया, ऊपर भाग गया लगता है। गाइस कहाँ पे है साला? अबे बंदा कौन है इसमें? अबे कौन मर रहा है? बंदा कौन सा था? अबे क्या हुआ, बंदा मरा कि जिंदा है? क्या हुआ, मर गया। चलो खैर मर गया। अब गाइस देखो यहाँ पे क्या हुआ, हम आपको समझाते हैं। हम नॉक हो गए, बस इतना समझो। साला मुझे खुद ही नहीं पता चल रहा है यहाँ पे हुआ क्या था। जो हो गया उसको भूलो, पहले भाई गजूरा उठाओ। कभी भी अपना मकसद नहीं भूलना चाहिए। अब देखो गाइस हम उधर से लूट पाट करके आ जाते हैं यहाँ पे ब्रिज पे। और अब हमारी लड़ाई उन बंदों से होगी जो हमको मिले थे रास्ते में। और अब आप लोग को लग रहा होगा मुझे मजा आता है लड़ाई लेने में। अबे मजा नहीं, फट्टी जा रही है। एक तो बड़े दिन बाद गजोरा मिली, उसमें भी जाके अगर मर गए तो कैसा लगेगा। अब देखो यहाँ पे दो तीन बंदे हमको मिल जाते हैं, जिसमें कि तुम्हारे भाई का अच्छा खासा किल चोरी हो जाता है। अभी भी दांत दिखाने की जरूरत नहीं, एक बंदा जिंदा है तो उसका किल मेरे को ही मिलेगा। अबे साले कहाँ घूम रहा, चादर मोड़ वालों ने सब चुरा लिया। अबे अभी गाइस देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इसको लूटना। और कुछ लोग गाइस क्या करते हैं, इतने कंजूस होते हैं भाई सब स्मोक करके नहीं लूटते। तो यार हमको स्मोक कर लेना चाहिए इससे पहले कि हमारी पेटी से स्मोक निकले। देखो गाइस अब हम जा रहे सामने वाले बंदों पे रस करने, और आज मैं आपको रस करने के फायदे बताऊंगा। देखो यार कहीं पे रस करके पेटी तो बनती है, लेकिन यार ना रस करके वैसे भी पेटी ही बनती है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा सुबह सुबह उठ के नीम का पत्ता खाया करे, उससे जो आपके अंदर रस करने की जो खुजली होती है वो कम हो जाएगी। तो सामने से कोई बंदा फायर कर रहा है, उसको साले को रुको बताते हैं।
सामने सामने।
हट जा भाई, अब मुझे गुस्सा आ गया, अब साले को हिल करके ऐसा बताऊंगा ना क्या बताऊं। वो सब छोड़ो, तीन तीन पेटियां पड़ी उसको लूटते हैं। तो यार मारपीट तो होती रहती है, लूटपाट भी होता ही रहता है। तो हम लोगों को ना, हाँ, खैर छोड़ो, अब हम यहाँ से भाग चलते हैं। देखो हमेशा आपको आपका स्ट्रांग डिसीजन आपको स्ट्रांग बनाता है और चूतिया डिसीजन आपको चूतिया बनाता है। तो ये मेरा पता नहीं कैसा डिसीजन था, किस कैटेगरी में आता है बताना। ऑप्शन दे देता हूँ स्ट्रांग, बस यही एक ऑप्शन। अब गाइज यार हमने हील उल कर लिया है, अब जा रहे हैं हम रस करने, क्योंकि यार भागने का काम कायरों का है ना कि डरपोक का। तो हमें दूसरों का काम नहीं छीनना चाहिए, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ मेरा कोई आके काम कर दिया करे। मेरा काम मतलब मेरा काम, अरे मेरा काम, अरे वो, अरे मेरा फिजिकली वाला काम, अरे छोड़ो यार, गेम पे फोकस करो, कंसंट्रेट करो गेम पर। यार एक्चुअली मैं बोलते बोलते भूल जाता हूँ कि एक्चुअली मुझे बोलना क्या होता है, मैं कहाँ से कहाँ पहुँच जाता हूँ साला पता नहीं चलता। ये जो भूलने वाली प्रॉब्लम है ना, बहुत दिन से मेरे साथ चली आ रही है, मतलब कि भाई बचपन से। मतलब कि भाई एक बार क्या हुआ, मैं क्लास टेंथ में था, तुम्हारे भाई की सेटिंग हो गई और उस समय मेरा टाइम बहुत ही ज्यादा बुरा चल रहा था। मतलब कि एक दो हफ्ते ठीक ठाक हमारी सेटिंग चली, खूब पार्टी वार्टी किया उसके पैसे से, और भाई मस्त पार्टी वार्टी चली रही थी, तभी भाई मम्मी आ गई। फिर उन्होंने मेरे को जगा दिया। भाई साहब पूरी पार्टी सत्यानाश हो गई।
तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
अब देखो यार मूड तो खराब होगा, क्योंकि यार उस समय मेरा भी मूड खराब हुआ था, इस समय आपका भी मूड खराब हुआ है, और इस साला सामने वाला बंदा हमारे मूड का मुरब्बा बनाने पे आ गया है। खैर अब उसको जो करना है करने दो भाई साहब, हम तो अपने काम से काम रखेंगे। अभी देखो हमारा बैग थोड़ा सा खाली है तो उसको भर लेते हैं। और भाई साहब जहाँ पे फ्री का माल मिल रहा हो ना, तो वहाँ पे बैग को उल्टा करके भरना चाहिए, और इसके कई सारे फायदे हैं। एक तो बैग उल्टा करने में सारा सामान गिर जाएगा, और यार हमने गजोरा छोड़ के एमके ले लिया है, कोई हम पे फायर कर रहा था। इसके पास संस्कार नाम की चीज है ही नहीं यार, सही बता रहा हूँ। इसको अभी ये पता ही नहीं कि किसी के काम में बाधा नहीं डालना चाहिए। वो, वो कैसे बोलते हैं, बेटा तुम में प्रतिभा है लेकिन साधन नहीं है। अच्छा बैठ लिया है, है साधन है। हाँ तो गाइस हमने दूसरा मैच लगा दिया है, और ये वाला मैच भी हम आधे से शुरू कर रहे हैं, क्योंकि यार हम उतरे थे पोचिंकी और साला यहाँ पे कोई बंदा ही नहीं आया। एक बोट आया था, वो भी हमने किल चुराया अपने टीममेट का। और अब हम आ गए हैं स्कूल, क्योंकि यार यहाँ से आया था एक बंदे का फायर। अब देखो यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पे एक बंदा था इसलिए हम आए रस करने। अगर तीन चार बंदे होते तो फिर हम नहीं आते, केवल मैं आता, क्योंकि यार मेरे टीममेट ने साले उतर के भाग जाते। अब देखो गाइज हम अपनी गाड़ी से उतर कर उस बंदे को ढूंढने आए यहाँ पे छत पर, और वो बंदा भाई साहब छत से उतर के जाके हमारी गाड़ी में बैठ गया। लेकिन इनके एक बात हमको समझ नहीं आई, गाड़ी में बैठे थे तो लेके भाग जाना चाहिए था, गेट इन करने की क्या जरूरत थी। I think driver का इंतजार कर रहा था। अब गाइज हम आ जाते हैं डिपार्टमेंट, और यहाँ पर भी हमको एक ही बंदे का फुटस्टेप आता है। और अब तुम्हारा भाई ऐचा घैंचा का इस्तेमाल करके उसको मारेगा। तो भाई साहब हम छत पर आ गए हैं और बंद, अबे बंदा यहीं पे है, अबे ये किधर देख रहा था। चलो खैर आज के लॉबी में बंदे एक एक मिल रहे हैं, वो भी अनेक अनेक, किसी के दिमाग नहीं है तो किसी के आंख नहीं है। अब गाइस देखो ब्रिज के उस साइड चली थी फ्लेयर, और अब तुम्हारा भाई जा रहा है वहां भी भेड़ मारने। आज तुम्हारा भाई न खुद जीने के मूड में है न दूसरे को जीने देने के मूड में है। मतलब कि हमारी फीलिंग्स को समझ रहे हो ना, न लूटेंगे न लूटने देंगे। तो तुम्हारा भाई अकेला ही रस कर दिया है, एक बंदा नॉक, दो बंदा नॉक, तीन, तीसरा यहाँ पे नहीं है क्योंकि यार बग्गी में दो ही बंदे आ सकते हैं। अब गाइस हम इधर इनको मार ही रहे होते तभी इधर से फायर आता है। हालांकि हमारी तरफ फायर नहीं होता, उधर आपस में लड़ रहे थे, हम भी कर देते फायर। और यार मजाक मजाक में एक बंदा नॉक भी हो जाता है। अभी साला जानबूझ के फायर करते तो अच्छी खासी बेइज्जती हो जाती। तो यार अब फीलिंग वीलिंग जाए तेल लेने, हम जा रहे पहले डपोर लूटने। भाई साहब एमके फिर से मिल गए, पिछले बार एमके के चक्कर में मर गए थे लेकिन इस बार नहीं मरेंगे। भाई साहब पूरी सतर्कता के साथ खेलूंगा। सतर्कता कोई लड़की नहीं, मतलब वो है यार सतर्कता होता है ना सावधानी। और अब देखो तुम्हारा भाई जा रहा है सीरियस फायर करने, और ये स्प्रे मैं कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ भाई साहब, देख रहे हो नॉक ही नहीं हो रहा है बे।
अरे हो गया हो गया हो गया भाई साहब। अब गाइस देखो ब्रिज के इस पार हम आ जाते हैं और तभी देखते हैं यहाँ टपोर पे कुछ बंदे आ जाते हैं। वैसे मैंने कल ही सोते समय प्लान बनाया था कि यार जाऊँगा, पीछे से फ्लैंक करके बंदे मारूँगा, ज़्यादा से ज़्यादा किल मिलेगा। लेकिन ये साला दो नंबर हमारा टीममेट आके बीच में टांग अड़ा दिया। मैंने सिर्फ़ इसको दो ही तीन बार बोला था, आज ये बंदे मारते, लेकिन ये साला एक ही बार में मेरी बात को सीरियस ले लिया। और ये तो मेरे से भी आगे चल दिया रस करने के लिए। अब यहाँ पर पता नहीं मैंने किसको नॉक किया कि लगता है दोनों बॉट थे कि दोनों बंदे थे कि एक बॉट था, दो बंदे थे। क्या सीन था पता ही नहीं चल रहा है। फ़िलहाल उसका तो पता नहीं, लेकिन यहाँ पे जो दो नंबर ने हमारा किल चुराया ना, अभी ये मैच खत्म हो जाने तो साले को फ़ोन करके गालियाँ दूँगा। अभी गाइस सामने छत पर एक बंदा काफ़ी देर से टुच टुच कर रहा था और फिर हमने थोड़ा सा फुरफुरा दिया, भाई साहब वो तो नौकी हो गया। और अब हम अपने चार नंबर टीममेट के साथ वहाँ पे रस कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, हमने एज परंपरा एक बंदा नॉक करके रस कर दिया है, लेकिन कहीं तीन चार बंदे निकल गए तो पहले भाई साहब निगेटिव बातें छोड़ो, एक ही बंदा बचा, वो भी लगता रिवाइव हो गया, वो साला भाग रहा है बे। बे बोट है ये तो। अबे मैंने बोट के ऊपर रस किया है क्या? खैर अब वो जो भी हो, मैंने क्लच किया है तो किया है। अब गाइस देखो सामने एक एमके वाला बंदा, वो भी काफ़ी देर से टुच टुच कर रहा है, उसको भी एक बार फुरफुरा देते हैं। हेड लगी एक बार तो वो अंदर घुस गया। तो अब वो भले नॉक नहीं हुआ, लेकिन इतना कॉन्फिडेंस आ गया मेरे को मेरे को इस सिचुएशन में भी रस कर देना चाहिए। क्योंकि यार मैंने जिस हिसाब से उसको स्प्रे मारा है ना, उसके तो हाथ कांपने लग गए होंगे। वो भी कह रहा होगा, ये कौन सी बला छेड़ दी मैंने। भाई साहब एक्सपीरियंस बोलता है यार एक्सपीरियंस है नहीं, लेकिन बोलता बहुत है। अब देखो वो बंदा हमको एक बार फिर से मारने के लिए तड़प रहा है, लेकिन तुम्हारा भाई ऐसा जिगल दे रहा है ना, वो डर रहा है भाई साहब देख के मेरा जिगल ही। अब देखो एक बार वो फिर से थोड़ा सा डैमेज हो गया तो हमको वेब शूटर लगा के फटाफट से रस कर देना चाहिए। और हाथ में एमके हो तो क्या ही बात हो, और जब हाथ में कुछ ना हो तो पेटी जैसी बात हो, सालों ने बीच में बोलने का मौका नहीं दिया नॉक होने के बाद। तो भाई साहब, आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना। और हाँ आज भी किचन डिनर मिलेगा और ज़रूर मिलेगा, हमको नहीं, एनिमी लोग को। और यार, आज मैं इतना खुश हूँ, अपने लिए दो शब्द पेश करना चाहूँगा। लाइक करो, सब्सक्राइब करो।